हेलो दोस्तों, मैं हूं विकास और Transport Adda में आपका स्वागत करता हूं। और आज आपके लिए लेके आया हूं एक न्यू वीडियो जो कि है Hyundai की अपकमिंग कार Alcazar के बारे में। हाँ जी दोस्तों, Hyundai Alcazar के Features Hyundai की Creta कार से मिलते जुलते हैं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। सो Hyundai Creta SUV की तुलना में Hyundai Alcazar में कई महत्वपूर्ण बदलाव आपको देखने को मिलेंगे। और नई 7 seater SUV में तीसरी पंक्ति को शामिल किए जाने से SUV का आकार बड़ा होगा। और इसके अलावा इसमें नई ग्रिल, एलॉय व्हील और बड़ी एलईडी टेल लाइट देखने को मिल सकते हैं। और नई SUV में नए डिज़ाइन के रूफ रेल्स और रूफ लाइंस और नए साइड सील्स और स्लिम सी पिलर से साइड प्रोफाइल पहले से आकर्षक होगा। और कैबिन के Features की बात करें तो यह Creta के जैसे हो सकते हैं। और बात करें इसके इंजन के बारे में तो दोस्तों Hyundai Alcazar SUV को Hyundai Creta जैसे इंजन विकल्पों के साथ पेशकश कर सकती है। Hyundai की Creta में 1.4 लीटर GDI turbocharged petrol engine और 1.5 लीटर पेट्रोल इंजन और 1.5 लीटर डीजल इंजन का विकल्प मिलता है। और 1.5 लीटर पेट्रोल और डीजल दोनों का इंजन 113 bhp की पावर और 144 न्यूरोमीटर का टॉर्क जनरेट करता है। और टर्बो पेट्रोल इंजन 138 bhp का पावर और 242 न्यूरोमीटर का टॉर्क जनरेट करता है। और दोस्तों, हालांकि कुछ रिपोर्ट्स में यह दावा किया गया है कि Hyundai की नई 7 seater SUV की लॉन्चिंग भारत में पहले चीन में होगी और नई SUV इस साल के आखिर तक चीन में लॉन्च हो सकती है। और वही भारत में इस SUV को अगले साल यानी 2021 की शुरुआत में लॉन्च किया जा सकता है। और बात करें इस गाड़ी के मुकाबले की तो दोस्तों 7 seater Hyundai Alcazar SUV की भारत में लॉन्चिंग के बाद इसका सीधा मुकाबला महिंद्रा XUV 500 और MG Hector Plus और टाटा ग्रेविटास के साथ होगा। और बात करें इसके कीमत की दोस्तों तो हालांकि कंपनी ने नए 7 seater SUV के बारे में ज़्यादा जानकारी का खुलासा नहीं किया है, लेकिन ऐसी संभावना है कि Hyundai की Alcazar की कीमत 5 सीट वाली Creta से 2 लाख रुपए ज़्यादा हो सकती है। तो दोस्तों, यह वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। Thank you for watching this video.